हे गाइस, आज हम बात करेंगे iPhone 14 series के बारे में। इसमें आपको चार नए आईफोन देखने को मिलने वाले हैं, iPhone 14, iPhone 14 max, iPhone 14 pro और iPhone 14 pro max. ये चारों स्मार्टफोन आपको india मार्केट में बहुत जल्द देखने को मिलने वाले हैं। और iPhone 14 series में जो नया डिवाइस है वो है iPhone 14 max और इसको काफी ज्यादा पसंद किया जा सकता है। और गाइस iPhone 14 mini आपको इस बार देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि iPhone 13 mini की सेल ज्यादा नहीं हुई और india मार्केट में इसको ज्यादा पसंद नहीं किया गया, इसलिए iPhone 14 mini आपको इस बार देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए गाइस अब आगे बात करते हैं iPhone 14 series के डिस्प्ले के बारे में। तो iPhone 14 में आपको 6.1 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है। iPhone 14 max में आपको 6.7 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है और iPhone 14 pro में आपको 6.1 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिलेगी और iPhone 14 pro max में आपको 6.7 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है। और बात करें परफॉर्मेंस की तो leaks में बताया जा रहा है कि iPhone 14 series में apple की तरफ से A16 bionic chip देखने को मिलने वाली है, बट ये प्रो सीरीज के लिए होगी। iPhone 14 pro और iPhone 14 pro max में आपको A16 bionic chip देखने को मिलने वाली है, बट iPhone 14 और iPhone 14 max में आपको A15 bionic chip देखने को मिलने वाली है, जो आपको iPhone 13 series में देखने को मिला था, सेम वही होने वाला है। बट ये भी काफी पावरफुल है और इस बार आपको छह जीबी तक रैम देखने को मिल जाएगी। बट iPhone 14 और iPhone 14 max में आपको सिक्स जीबी रैम के साथ L P D D R four X देखने को मिलेगा और iPhone 14 pro और iPhone 14 pro max में L P D D R five RAM देखने को मिलेगी। और ये काफी अच्छी बात है कि रैम को छह जीबी तक बढ़ा दिया गया है। तो आप सीधा चलते हैं इसके कैमरे पे और इसका कैमरा काफी अमेजिंग होने वाला है क्योंकि leaks आई है कि iPhone 14 series में 48 मेगापिक्सल का सेंसर देखने को मिलने वाला है जो कि सोनी की तरफ से आने वाला है, बट ये नॉन प्रो में देखने को नहीं मिलेगा। iPhone 14 pro और iPhone 14 pro max में देखने को मिलने वाला है और iPhone 14 और iPhone 14 max में देखने को नहीं मिलेगा, बट इसमें भी काफी अच्छा अपग्रेड किया जाएगा कैमरे में। और गाइस बताया जा रहा है जो 48 मेगापिक्सल वाला सेंसर देखने को मिलने वाला है ये 8K video तक रिकॉर्ड कर सकता है और ऐसा होता है तो ये काफी अच्छी बात है। और गाइस iPhone 14 series में जो प्रो वेरिएंट है उसमें ज्यादा अपग्रेड देखने को मिल रहा है, जैसे कि डिस्प्ले। डिस्प्ले में आपको pill shape punch hole iPhone 14 pro और iPhone 14 pro max में देखने को मिल रहा है, बट iPhone 14 और iPhone 14 max में आपको वही नॉच देखने को मिलने वाला है, बट उसका साइज थोड़ा सा छोटा होगा। और नॉन प्रो डिवाइस में आपको प्रोमोशन देखने को नहीं मिलेगा, यानी हाई रिफ्रेश रेट, बट वहीं iPhone 14 pro और iPhone 14 pro max में आपको प्रोमोशन देखने को मिल जाएगा, वो भी 120 हर्ट्ज का। और गाइस नॉन प्रो और प्रो में काफी डिफरेंस है और प्राइस का भी डिफरेंस है, बट आपको नॉन प्रो स्मार्टफोन में भी काफी अपग्रेड देखने को मिल जाएंगे। जैसे आपको iPhone 14 और iPhone 14 pro max में एक अच्छी डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है, जिसमें एक अच्छा पीक ब्राइटनेस वाला डिस्प्ले होगा और इसके साथ ही आपको प्रो मोशन भी देखने को मिल जाएगा। और iPhone 14 series में आपको एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाएगी, ऑटो फोकस भी देखने को मिलेगा, एफ वन पॉइंट के अपर्चर के साथ। और इस बार आपको कैमरा बम्प भी काफी ज्यादा देखने को मिलेगा क्योंकि रियर कैमरा सेटअप भी काफी बड़ा है। और बात करें प्राइस की तो सारे डिवाइस में आपको सौ डॉलर ज्यादा देना पड़ेगा। मतलब iPhone 14 pro max में आपको one lakh thirty nine thousand nine hundred ninety nine rupees pay करना पड़ेगा और iPhone 14 pro में one lakh twenty nine thousand nine hundred ninety nine rupees pay करना पड़ेगा। iPhone 14 max में eighty nine thousand nine hundred ninety nine rupees pay करना पड़ेगा। iPhone 14 में seventy nine thousand nine hundred ninety nine rupees pay करना पड़ेगा। तो गाइस ये थी iPhone 14 series की कुछ leaks. अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस करें। मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।